चलिए बच्चों, आज एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में हम जानेंगे और वो जनरली बीटेक में बच्चों को बहुत कंफ्यूज करता है, ठीक है। और इंजीनियरिंग के दौरान हम समझ भी नहीं पाते हैं कि ये दो पॉइंट्स जो आपको दिखाई दे रहे हैं, Flash और Fire Point, ठीक है, इसको बेसिक से समझेंगे कि ये क्या होते हैं और इनको क्यों यूज किया जाता है, ठीक है। तो पहले हम ये समझते हैं कि ये क्या होते हैं, फिर हम समझेंगे कि इनको क्यों यूज किया जाता है, ठीक है। आराम से समझेंगे ताकि इसको इसमें एक बार समझने के बाद किसी भी तरीके का कोई भी कंफ्यूजन ना रहे, ठीक है। तो समझते हैं इसके लिए जिस भी fuel को, आपको ये डायग्राम दिख रहा है, जिस भी fuel को का हमें Flash Point या Fire Point हमें निकालना है, ठीक है, उसको हमने एक कंटेनर में रख दिया, ठीक है। तो फिर उसके बाद नीचे ये एक हीट सोर्स लगा हुआ है, ठीक है, ये हीट सोर्स लगा हुआ है, इससे आपका हीटिंग हो रही है, ठीक। जब ये हीटिंग होगी, जब ये हीटिंग होगी, ठीक है, तो इसमें क्या होगा, वेपोराइजेशन स्टार्ट होगा, that means bubbles बनने स्टार्ट हो जाएंगे यहां पर, ठीक है, ये आपका बबल्स बनने स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक, क्योंकि और ये बबल्स जब बन जाएंगे, that means जब वेपोराइज हो जाएगा, ठीक है, जब ये वेपोराइज हो जाएगा तो फिर ये जो एयर है उससे मिक्स होके एक, एक फ्लेमेबल मिक्सचर बना लेगा, ठीक है, एक फ्लेमेबल मिक्सचर बना लेगा ये, ठीक। तो फिर उसके बाद इसको हम एक इग्निशन सोर्स से इग्नाइट कराएंगे, ठीक है। तो ये जब, जब ये, अ, इग्निशन सोर्स इसको इग्नाइट करेगा, ठीक है, इग्नाइट करेगा, तो यहां पे हम एक थर्मोमीटर लगा के रखेंगे, ठीक है, यहां पे एक थर्मोमीटर हम लगा के रखेंगे, थर्मोमीटर हम लगा के रखेंगे, ठीक है। इससे हम वो टेम्परेचर, वो टेम्परेचर नोट करेंगे जहां पे ये fuel इग्नि-, इग्नाइट होना स्टार्ट हो जाएगा। कौन सा टेम्परेचर? जहां पे ये fuel इग्नाइट होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है, आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है। इग्नाइट होना स्टार्ट जब हो जाएगा, that means just ignite होना स्टार्ट होगा, ठीक, एक फ्लैशिंग टाइप की होगी, ठीक है, इग्नाइट हुआ बट ये नहीं कि उसको कंटिन्यू रहेगा, बट वो जस्ट फ्लैशिंग होगी उसके अंदर, ठीक है। तो ये जस्ट फ्लैशिंग होती, होती है, ठीक है। वो पॉइंट हम नोट डाउन कर लेंगे और वो पॉइंट हमारा कहलाएगा Flash Point, वो पॉइंट हमारा कहलाएगा Flash Point, ठीक है बच्चों, तो अब आपको क्लियर समझ में आ गया होगा कि Flash Point क्या है। ठीक, अब Fire Point क्या होगा? Fire Point क्या होगा? Fire Point ये होगा, अभी तो क्या हुआ कि सिर्फ, सिर्फ, अ, फ्लैशिंग हुई है, ठीक है, वेपर उठा, ठीक है, एयर में मिक्स हुआ, इग्नि-, इग्ना-, ए, वो इग्निशन सोर्स है ही हमारा पास लगा हुआ, ठीक है, वो आपका फ्लैशिंग करेगा, ठीक है। लेकिन अगर फर्दर और हम इसको हीट करेंगे तो क्या होगा, एक पॉइंट ऐसा आएगा जब आपकी जो फ्लेम है, ठीक है, वो 5 सेकंड के लिए सस्टेन करेगी वहां पर। That means कोई भी आपने आग लगाया किसी भी चीज से, ठीक है, तो वो 5 सेकंड के लिए रुकेगी वहां पे। ये नहीं है कि जस्ट फ्लैशिंग हो गई, फ्लैशिंग नहीं हो रही है केवल, ठीक है। Fire point is different from flash point, ठीक है। तो उसमें क्या हो रहा है आपका, फ्लैशिंग के बाद आपकी जो फ्लेम है वो थोड़ी देर तक रुक रही है, ठीक है, that means थोड़ी देर तक वो रुकी रहेगी। तो जब उस पॉइंट को हम थर्मोमीटर से चेक करेंगे तो वो पॉइंट हमारा कहलाएगा Fire Point. कौन सा पॉइंट बेटा? Fire Point, ठीक है, ठीक। I hope आप लोगों को ये क्लियर समझ में अब आ गया होगा कि एक्चुअली में ये है क्या। सिंपल, एक्चुअली में ये एक्सपेरिमेंट है जिससे लेबोरेटरी में हम जो है इसी तरीके से चेक करते हैं Flash और Fire Point किसी भी fuel का, कोई भी fuel हो, कोई भी fuel आप ले, ले लीजिए, उसका आप Flash और Fire Point इसी तरीके से चेक करेंगे, ठीक है। अब आपको समझ में आ गया। अब ये सोचिए कि ये Flash और Fire Point हम लोग क्यों यूज कर रहे हैं, क्या, क्या है मतलब इसकी, इसका सिग्निफिकेंस क्या है, ठीक है। आप लोग सोचते होंगे कि शायद ये कंबशन में यूज होता है, ठीक है, कंबशन में कुछ होता होगा, ऑटो इग्निशन टेम्परेचर भी होता है, ऐसा ही कुछ ये भी होता होगा, ठीक है। ऐसा नहीं है, ठीक है, ये एक्चुअली सेफ्टी पर्पस के लिए यूज होता है, ठीक है, कि हमारा जो सेफ, हमारा जो fuel है वो कितना सेफ है, ठीक है, ठीक, क्योंकि भाई सेफर साइड भी रखना पड़ेगा ना, ये नहीं है कि fuel कभी भी आपका, अ, जलने लगे, ठीक है। आपने देखा भी होगा आपकी जो, अ, ट्रेन्स होती हैं, ठीक है, गुड्स ट्रेन्स होती हैं, उसमें आपने देखा होगा वो टैंकर्स लगे रहते हैं, उसमें लिखा रहता है हाईली फ्लेमेबल fuel, ठीक है, आपने देखा होगा हाईली फ्लेमेबल fuel लिखा रहता है, ठीक है। तो ऐसे ही आपने टैंकर भी देखे होंगे, ठीक है, उसमें भी लिखा रहता है। तो ये कैसे डिसाइड करते हैं कि हाईली फ्लेमेबल है या नहीं? तो ये एज एन Mechanical इंजीनियर आपको ये चीज पता होनी चाहिए, ठीक है, क्योंकि जितना आपको चीजें पता होंगी उतना ही मजा आएगा, ठीक है, उतना ही आपको इंजीनियरिंग को समझने में मजा आएगा। हर चीज को प्रैक्टिकली, हर चीज को हमें प्रैक्टिकली देखना है, ठीक है। जितना प्रैक्टिकली देखेंगे उतना हम इंजीनियरिंग का मजा लेंगे, ठीक है। और मजा ही लेना है, इंजीनियरिंग का मजा ही लेना है, ठीक है। ये चीज आपको समझनी पड़ेगी, ठीक। तो आपने ये चीज देखी होगी, सिंपल लोग समझेंगे कि पता नहीं क्या है यार, ये क्यों लिख रखा है, फ्लेमेबल क्या होता है क्या नहीं होता है। अब हम बताएंगे कि क्यों होता है, ठीक है, क्यों होता है वो फ्लेमेबल, ठीक। तो वो हमारा डिसाइड करता है Flash Point, ठीक। Flash Point, यदि आपका Flash Point, आपका यदि flash point is less than 37.8 degree centigrade है, ठीक है, तो वो जो लिक्विड होगा, वो जो fuel होगा, वो आपका कहलाएगा फ्लेमेबल, फ्लेमेबल fuel. वो जो आपका fuel कहलाएगा वो कहलाएगा बेटा फ्लेमेबल fuel, ठीक है। अब कोई कंफ्यूजन नहीं रखना है, ठीक है। इससे अगर नीचे हुआ Flash Point तो आपका वही लिक्विड होगा फ्लेमेबल fuel, ठीक है। आपने देखा भी होगा डीजल कैसा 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 fuel है, कैसा fuel है, सोच के देखिए आप कि डीजल कैसा fuel होगा। डीजल फ्लेमेबल नहीं है, because उसका जो, अ, Flash Point होता है वो इससे ज्यादा होता है, 37.8 से ज्यादा होता है, ठीक है। तो वो फ्लेमेबल नहीं होगा। हमारा जो पेट्रोल है वो इससे नीचे होता है, वो हाईली फ्लेमेबल है, और आप सब ने ये चीज चेक की है, मुझे बताने की जरूरत नहीं है, ठीक है। आप सब Mechanical इंजीनियर्स हो तो आपको सबको ये चीज पता होगी कि ये पेट्रोल हमारा बहुत हाईली फ्लेमेबल है, ठीक है। और दूसरी चीज आपका अल्कोहल्स, जितने भी अल्कोहल्स हैं ये भी आपके इसी कैटेगरी में आते हैं, ठीक। और यदि आपका Flash Point, अगर आपका flash point is greater than 37.8 degree centigrade होगा तो बेटा इसको बोलेंगे हम combustible fuel, combustible, combustible fuel, ठीक है। बहुत सिंप्लीफाई करके इसको डिफरेंशिएट किया गया है, ठीक है। आप देखते ही पहचान जाएंगे। और अब जब भी आप कोई fuel यूज कर रहे हैं, कहीं भी यूज कर रहे हैं, ठीक है, आपको उसकी प्रॉपर्टीज पढ़नी पड़ेंगी।
देखो हम लोग, हम लोग इंजीनियर हैं, हमें चीजें पता होनी चाहिए, ठीक है। आपको जो साथ में मैनुअल मिलता है उसको हमें देखना है, उसमें क्या-क्या लिखा रहता है, हम देखते नहीं, लेमैन की तरह बिहेव करते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं करना है हमें, हमें हर चीज देखनी है। हमारा fuel हम जो भी यूज कर रहे हैं उसका क्या Flash Point है, क्या Fire Point है, और अभी दो पॉइंट और हैं, ठीक है, दो पॉइंट और हैं, उनके बारे में भी हम बाद में डिस्कस करेंगे, फिलहाल अभी हम इसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज आप, आपको बिल्कुल भी आप कंफ्यू-, कंफ्यूजन में नहीं रखेगी, ठीक है। आप आराम से बता पाएंगे क्या हमारा Flash Point है और क्या हमारा Fire Point है, ठीक है। तो सिंपल अब आप डेफिनेशन में लिख सकते हैं इसको, ठीक है, ये मैंने लिख रखा है और आप समझ सकते हैं। It is the minimum temperature at which fuel produces vapour and form flammable mixture with air, ठीक है। फ्लेमेबल मिक्सचर, यहां पे एक फ्लेमेबल मिक्सचर करा, फ्लेमेबल मिक्सचर यहां पे हमें मिलता है, ठीक है। और at this point flashing flame will occur but flame will not sustain, ठीक है। इस पॉइंट पे आपका फ्लेम सस्टेन नहीं करेगा, but fire point, fire point और इसमें कोई डिफरेंस नहीं है। वहां पे क्या करेगा, आपका फ्लेम सस्टेन करेगा, ठीक है। यहां पे आपका फ्लेम सस्टेन नहीं करेगा, वहां पे सिंपल फ्लैशिंग होगी, ठीक है। अगर स्टिल किसी बच्चे को कंबस्टिबल fuel और फ्लेमेबल fuel में थोड़ा सा भी कंफ्यूजन है तो आओ इस चीज को मैं प्रूफ करता हूं कि ये Flash Point पे कितना ज्यादा डिपेंड करता है।
तो बच्चों फिर आपने ये क्या देखा इसमें कि ये जो Flash Point है कि कितना इंपॉर्टेंट है ये Flash Point, इससे ही हम बता सकते हैं कि हमारा जो fuel है वो फ्लेमेबल fuel है या कंबस्टेबल fuel. तो अब जो आपने एक्सपेरिमेंट देखा था उसमें एक तरफ डीजल fuel था, दूसरी तरफ आपका, अ, पेट्रोल fuel था, ठीक है। तो आपने देखा कि पेट्रोल जो था वो एकदम से जल गया, ठीक है, पेट्रोल जो है एकदम से जल गया। That means, that means उसका जो Flash Point है वो है 37.8 डिग्री सेंटीग्रेड से कम, ठीक है। तो इसीलिए पेट्रोल को हम बोलते हैं फ्लेमेबल fuel, ठीक। और क्योंकि डीजल, डीजल का जो Flash Point है वो है ग्रेटर देन 37.8 डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है, तो इसीलिए उसको बोलते हैं कंबस्टेबल fuel, ठीक है। दोनों ही कंबस्ट हो रहे हैं, ऐसा नहीं कि कंबस्ट नहीं हो रहे हैं, बट कौन कितनी जल्दी कंबस्ट हो रहा है, ठीक है। और यही हमारा सेफ्टी का पर्पस है, ठीक है। जलेंगे दोनों, लेकिन सेफ्टी का पर्पस हमें देखना है कि कितने टेम्परेचर पे कौन सा fuel हमारा बर्न हो रहा है, ठीक है, ताकि हमें कोई भी हमारा जो fuel है उसको स्टोरेज करने में किसी भी तरीके की प्रॉब्लम्स फेस ना करनी पड़े, ठीक है बच्चों। I hope आप लोगों को ये बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब, अब आपको किसी भी तरीके का कंफ्यूजन नहीं रहेगा, ठीक है। ऐसे ही बहुत सारे कंफ्यूजन्स ड्यूरिंग हमारे एमटेक, बीटेक जो भी हम करते हैं तो रह जाते हैं, ठीक है। हम लोग कोशिश करेंगे कि आपको और भी अच्छे-अच्छे नए-नए कॉन्सेप्ट, नए-नए डाउट्स, ठीक है, आपको पहुंचाते रहें, ठीक है। उसके लिए, आ, आप देखते रहिए make it easy का ये चैनल। Thank you.